स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हरियाणा ग्रुप सी और डी की जो नई भर्तियाँ, नई नोटिफिकेशन है, उनका इंतज़ार युवाओं को हो रहा है। बेरोजगार युवाओं को हो रहा है हरियाणा के ग्रुप सी और डी पदों की भर्ती का इंतज़ार। ग्रुप डी के लिए मार्च में जो सीईटी होना था वो असंभव, पहले फरवरी अब मार्च में भी असंभव, तो आगे पता नहीं कब ये दोस्तों सीईटी ग्रुप डी का होगा। एनटीए ने अभी तक आयोग को लिखित में नहीं दिया है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से ग्रुप डी पदों के लिए कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट सीईटी एनटीए को लेना है, यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने आयोजित करना है, मगर एनटीए ने अभी तक आयोग को लिखित में नहीं भेजा है। पहले हालाँकि बात जरूर हुई है एनटीए से कि चार पाँच मार्च और दस और ग्यारह मार्च की तारीख इन्होंने बता रखी है, मगर इन तिथियों पर सीईटी होना असंभव है, क्योंकि दोस्तों आयोग ने अभी तक ग्रुप डी के पदों का विज्ञापन जारी ही नहीं किया है। आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने दैनिक सवेरा को बताया कि विज्ञापन में बताया जाएगा कि ग्रुप डी के लगभग चौदह हजार पदों पर भर्ती होनी है। इन पदों में खेल कोटे के दस फीसदी पद भी शामिल हैं। जब तक ये पद विज्ञापित हो जाएँगे उसके बाद युवाओं को पंद्रह दिन का समय दिया जाएगा। जिन्होंने पहले ही वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर रखा है वे चाहे तो उसमें अपडेट कर सकते हैं और साथ में नए योग्य युवा भी वन टाइम पंजीकरण कर सकेंगे। विज्ञापन जारी करने और पंजीकरण करने का कुल समय लगा लिया जाए तो फरवरी महीना निकल जाएगा, इसलिए मार्च 2023 में ग्रुप डी के लिए सीईटी असंभव है। ग्रुप डी के सीईटी में 11 लाख से ज़्यादा युवा पंजीकरण कर सकते हैं। उधर दैनिक सवेरा के पूछने पर आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि एनटीए की तरफ से भी लिखित में कुछ नहीं आया है। तो यानी कि दोस्तों पहले फरवरी और अब मार्च में भी ये नहीं होगा, तो ये धीरे धीरे ऐसे ही टाइम जाता रहेगा, क्योंकि अभी तक तो जो है ना सी जो सी टी हुआ था सी ग्रुप का, उसका भी दोस्तों detail result rank wise result आना जो पोर्टल जो शुरू किया उसमें भी बहुत ज़्यादा खामियां आ रही थी, लेकिन अब कहीं ना कहीं जो ना सही काम चल रहा है। ग्रुप सी के लिए सी टी जो ना आ चु-, हो चुका है, रिजल्ट आ चुका है, मगर अभी तक पद इसमें भी विज्ञापित नहीं हुए हैं। बेरोजगार युवाओं को हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से ग्रुप सी और डी पदों की भर्ती का इंतजार हो रहा है। जब से पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने सोशियो इकोनॉमिक जो सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक थे उनको गलत ठहराया है, उस दिन से ग्रुप सी और डी पदों की भर्ती में भी सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक देने या न देने पर संशय बना हुआ है। हालाँकि हाईकोर्ट ने बिजली निगमों में उपमंडल अभियंता की भर्ती में सामाजिक आर्थिक मानदंड के बीस अंक देने को गलत बताया है, मगर हरियाणा सरकार ने तो बाकायदा ग्रुप सी और डी पदों की भर्ती में दो बार अंक देने का प्रावधान कर रखा है। पहले सीईटी में पाँच फीसदी अंक मिलते थे और बाद में एचएसएससी के स्क्रीनिंग टेस्ट में ढाई फीसदी अंक मिलते हैं। हाईकोर्ट के इस फैसले के बाद हरियाणा सरकार को फैसला करना है कि इनका कैसे हल हो। यह भी संभव है कि हाईकोर्ट के फैसले पर अपील की जाए, मगर सरकार को यह फैसला जल्द करना होगा। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने ग्रुप सी पदों की भर्ती के लिए विज्ञापन जारी करना है, इसके लिए सीईटी हो चुका है। सीईटी में मिले सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक दुरुस्त करवाए जा रहे हैं जो ना दोस्तों।
ये क्यों करवाए जा रहे हैं? जो एक पोर्टल शुरू किया गया है, क्योंकि बहुत सारे जहाँ पर जिनके घर में सरकारी नौकरी थी उनको भी जो है ना वे नंबर मिले हुए हैं। आयोग ने उम्मीदवारों की समस्या का हल निकाला, स्व सत्यापित आय प्रमाण पत्र अपलोड करवाया। ग्रुप सी में सीईटी स्कोर में जो सोशियो इकोनॉमिक के अंक थे वो गलत मिलने या न मिलने पर सरकारी नौकरी न होने या अंक मिलने या न मिलने की समस्या को दूर करने के लिए लिंक जारी किया था। इस पर कुछ उम्मीदवारों को आय प्रमाण पत्र अपलोड करने में दिक्कत आई, क्योंकि दोस्तों लिंक पर कट ऑफ डेट थी और आय के प्रमाण पत्र उसके बाद वाले बने हुए थे तो अपलोड नहीं हो रहे थे। ऐसे में कुछ उम्मीदवारों ने दैनिक सवेरा को समस्या बताई और स्क्रीनशॉट भेजे। दैनिक सवेरा ने इस समस्या को आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी के पास भेज दिया। उन्होंने तकनीकी समस्या को हल करने के निर्देश दिए। साथ में एक सार्वजनिक नोटिस जारी करा था कि आय के प्रमाण पत्र को उम्मीदवार अपना स्वतः प्रमाणित कर अपलोड कर दिया। यानी दोस्तों जो सेल्फ अटेस्टेड था अटेस्टेड था वो जो है ना इसमें भरा गया। इससे यह समस्या दूर हो गई है, केवल उन्हें लिंक पर अपडेट करना है जो सीईटी में पास हुए हैं। तो दोस्तों ये सीईटी से संबंधित न्यूज़ थी। जो ग्रुप डी का भी सीईटी है वो भी अभी ये कहिए कि भी आसपास नहीं है, कम से कम दो से तीन महीने अभी आपका मुश्किल है अभी, क्योंकि देखिए जब नोटिफिकेशन जारी होगा दोबारा से कम से कम दस पंद्रह दिन का समय वापस भी दिया जाएगा फॉर्म भरने का। जैसा कि खुद खदरी साहब बोल रहे हैं कि भी दोबारा से जो है ना नए रजिस्ट्रेशन भी सी डी ग्रुप वाले सी टी में होंगे, तब जाकर नोटिफिकेशन जारी होगा पदों का भी। उसके भी दोस्तों कुछ टाइम लगता ही है कि भी रोल नंबर जारी करने, असेसमेंट करनी, सेंटर्स देखने, तो इसमें कम से कम दो तीन महीने आपके और लग जाएंगे। तो मार्च तक भी मुझे नहीं लगता कि भी ये जो ना सी टी डी ग्रुप का संभव हो पाएगा। और नोटिफिकेशन जो ना सी ग्रुप के लगभग बयालीस हज़ार पोस्टों के लिए बताया था आने वाला है, उनको भी दोस्तों जो ना ये पोर्टल के वजह से लेट हो गए हैं। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।